google adsense का अप्रूवल लेना एक ऐसी साइट पे जहां पर हंड्रेड्स ऑफ आर्टिकल्स डले हुए हैं, बहुत ज़्यादा इजी होता है और बहुत सारे लोगों को उसके बारे में पता भी है, लेकिन मैक्सिमम लोगों को इस चीज़ का आइडिया ही नहीं है कि कैसे आप एक सिंगल पेज वेबसाइट के ऊपर जहां पर मिनिमम रिटर्न कंटेंट है उस पर भी आप बहुत ईजिली google adsense का अप्रूवल ले सकते हो। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिन्हें अगर आप फॉलो करते हो तो आपको विद इन डेज, दो तीन दिनों के अंदर ही आपको adsense का अप्रूवल मिलेगा। फुल प्रोसेस क्या है आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा, क्योंकि अगर आपकी साइट google adsense से मोनेटाइज्ड है तो आप एक नॉर्मल adsense ऑल्टरनेटिव से जितना पैसा कमाओगे उसके कंपैरेटिव आप google adsense से पांच या छह गुना पैसे ज्यादा कमा सकते हो। जहां पर आप एक अल्टरनेटिव से दस डॉलर कमाओगे वहीं पर आप adsense से सिक्सटी डॉलर सेवेंटी डॉलर की अर्निंग निकाल सकते हो। तो ये पोटेंशियल है adsense का। और ये adsense approval मिलेगा कैसे, एक सिंगल पेज टूल वेबसाइट के ऊपर या फिर एक Micro Niche Blog के ऊपर। आज का वीडियो उसी के ऊपर रहने वाला है, तो अगर आपको भी adsense approval लेने में दिक्कत आ रही है यार तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें। Hello guys, welcome to our YouTube channel web beast. तो गाइस मैं पिछले एट ईयर से google adsense को यूज कर रहा हूं और मैंने मल्टीपल adsense अप्रूवल्स भी लिए हैं और मैं हर महीने हजारों डॉलर्स google adsense से ही अर्न करता हूं। मैंने अपनी पूरी जर्नी के अंदर ऐसी साइट्स के ऊपर भी अप्रूवल लिया है जहां पर एक सिंगल पेज की टूल वेबसाइट पर भी अप्रूवल मिला है और साथ ही कोई Micro Niche Blog जहां पर दो तीन पेजेस ही हैं उस साइट के अंदर, वहां पर भी मैंने adsense का अप्रूवल लिया हुआ है। इससे पहले मैं आपके साथ वो adsense approval के स्टेप शेयर करूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो डेफिनेटली लाइक कर देना। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे 800 लाइक्स, तो जल्दी से उस लाइक के बटन को दबा दो। और अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो और आप भी Blogging के अंदर इंटरेस्टेड हो यार तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो गाइज इन टोटल आपको पांच स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा अगर आप google adsense का अप्रूवल लेना चाहते हो। और इस मेथड के अंदर आपको विद इन डेज, दो तीन दिनों के अंदर ही आपको adsense का अप्रूवल मिल जाएगा। और मैंने खुद इसी सेम मेथड को यूज करके विद इन सेवनटीन आवर्स मैंने अप्रूवल लिया है google adsense का। तो जो सबसे पहला स्टेप है कि आपकी जो भी Micro Niche Blog है या टूल वेबसाइट है वहां पर आपको मिनिमम 300 टू 500 वर्ड्स का जो कंटेंट है वो डालना है रिटर्न फॉर्म के अंदर। और ये चीज डालना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका जो भी ओवरव्यू है अपने टूल को लेकर, अपने Micro Niche Blog के ऊपर जो भी इंफॉर्मेशन आप शेयर करना चाहते हो उसे आपको रिटर्न फॉर्म के अंदर 300 टू 500 वर्ड्स के अंदर डाल देना है। ये चीज डालोगे तो आपको अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे, आपको अप्रूवल जल्दी मिल जाएगा। और ये चीज आप इंडेक्स पेज के ऊपर भी कर सकते हो जो आपका होम पेज होता है, या फिर एक सेपरेट पेज बनाकर भी आप इस कंटेंट को डाल सकते हो। अगर आप एक सेपरेट पेज के ऊपर डाल रहे हो तो उस पेज का लिंक आपको अपने टॉप मेन्यू बार में दे देना है। सेकंड स्टेप रहेगा कि आपको एटलीस्ट एक इमेज अपलोड करनी है अपने होम पेज के ऊपर या फिर अपने कंटेंट पेज के ऊपर। अब वो इमेज यूट्यूब थंबनेल का जो डायमेंशन होता है उतने में रहेगा तो बढ़िया है, उससे बड़ा भी आप डाल सकते हो। जो डायमेंशन रहेगा वो one two eight zero by seven twenty का होना चाहिए और ये चीज आप बहुत इजीली कैनवा के ऊपर कर सकते हो। एक सिंपल सी बेसिक इमेज भी यहां पर चल जाएगी, बट एक इमेज डालना कंपलसरी है। डालोगे तो आपके प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी adsense approval की। थर्ड स्टेप रहेगा कि आपको अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस और प्राइवेसी पॉलिसी के जो पेजेस हैं उन्हें ऐड करना है अपनी साइट के ऊपर और उनके जो लिंक्स हैं वो आपको टॉप मेन्यू में देने हैं ताकि जो भी बंदा आपकी साइट को रिव्यू करे उसे पता रहे कि आपने कौन कौन से पेजेस को बिल्ड किया हुआ है। अब यहाँ पर एक बार आपको adsense का अप्रूवल मिल जाए तो फिर आप इन लिंक्स को हटा सकते हो अपने टॉप मेन्यू बार से और इन्हें आप फिर फुटर में भी शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन जब तक अप्रूवल नहीं मिलता है तब तक आपके ये सारे पेजेस का लिंक आपको टॉप मेन्यू में डाल के रखना है। फोर्थ स्टेप रहेगा कि आपकी साइट के ऊपर जितने भी पेजेस हैं, दो पेज, तीन पेज, चार पेज, पांच पेज, आपको सभी पेजेस को मैनुअली इंडेक्स करना है गूगल सर्च कंसोल के अंदर। सर्च कंसोल में जाने के बाद आपको सिंपली मैनुअल इंडेक्सिंग का ऑप्शन दिखेगा, वहां पर जाना है और अपने सारे लिंक्स को मैनुअली इंडेक्स करवा देना है सर्च कंसोल में, ताकि गूगल को पता रहे कि आपकी साइट के ऊपर कितने लिंक्स हैं, कितने पेजेस हैं और वो अपना जो डिसीजन है उसे जल्दी से ले सके। इस स्टेप तक आपकी साइट Google AdSense approval के लिए रेडी है और आप अप्लाई भी कर सकते हो। लेकिन अपने अप्रूवल की प्रोबेबिलिटी बढ़ाने के लिए जो चीज मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो ये है कि आप अपनी साइट को तभी अप्रूवल के लिए दें जब आपकी साइट के ऊपर ऑर्गेनिक ट्रैफिक आए। ऑर्गेनिक ट्रैफिक जब आपकी साइट के ऊपर आता है तो गूगल उसे एक पॉजिटिव इंडिकेटर की तरह देखता है और आपको अप्रूवल में हेल्प मिलती है। लेकिन अगर आप बिना ऑर्गेनिक ट्रैफिक के भी जाओगे तब भी आपको adsense का अप्रूवल मिल जाएगा। तो एक बार आपने ये सारी चीजें कर दी तो फिफ्थ स्टेप हमारा आता है कि आपको अप्लाई कर देना है google adsense के लिए। अब यहां पर अगर आप एक न्यू अकाउंट क्रिएट करोगे adsense का तो वहां पर आपको adsense का अप्रूवल नहीं मिलेगा, क्योंकि adsense को आपकी साइट के ऊपर कंटेंट चाहिए। अगर आप एक न्यू अकाउंट क्रिएट करते हो, बहुत ही कम चांसेस हैं कि आपको एक न्यू अकाउंट के ऊपर एक ऐसी साइट के ऊपर अप्रूवल मिलेगा जहां पर बहुत ही कम कंटेंट होगा। तो अगर आपको एक Micro Niche Blog के ऊपर या फिर एक टूल वेबसाइट के ऊपर अप्रूवल लेना है तो फिर आपके पास एक ऑलरेडी adsense का अकाउंट होना चाहिए। उसमें जब आप अपनी साइट को ऐड करोगे तो फिर आपको वहां से अप्रूवल मिल जाएगा। अब ये अप्रूवल बहुत जल्दी मिल जाता है, आपको विद इन डेज रिप्लाई आ जाएगा adsense की तरफ से। और मोस्ट प्रोबेबली अगर आपने ये सारे स्टेप्स को सही से फॉलो किया होगा तो आपको within two to three days AdSense का अप्रूवल मिल जाएगा अपनी साइट के ऊपर और फिर आप अपनी साइट को मोनेटाइज भी कर सकते हो। अब इन सेम स्टेप्स को यूज करके मैंने अपनी बहुत सारी साइट्स के ऊपर adsense का अप्रूवल लिया हुआ है और मेरी मल्टीपल अकाउंट्स हैं जिनमें मल्टीपल साइट्स मैंने ऐड करी हुई हैं। तो आप भी अपने Micro Niche Blogs के ऊपर या फिर टूल वेबसाइट के ऊपर इस तरीके से adsense का अप्रूवल ले सकते हो। लेकिन अगर आपके पास कोई भी पुराना अकाउंट नहीं है adsense का तो फिर आपके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो यही रहेगी कि आपको मिनिमम 15 टू 20 आर्टिकल्स डालने पड़ेंगे अपनी साइट के ऊपर जिनका लेंथ 800 टू 1200 वर्ड्स होगा, तो फिर आपको जो adsense का अप्रूवल है वो मिल जाएगा। लेकिन अगर आप सिर्फ कम कंटेंट के साथ जाना चाहते हो तो फिर जो मैंने मेथड आपको बताया वीडियो के अंदर उसी को अगर आप फॉलो करोगे तो फिर ही आपको adsense का अप्रूवल मिलेगा। लेकिन कुछ एंड केसेस होते हैं, कुछ कॉर्नर केसेस होते हैं जहां पर आपको कम कंटेंट के साथ, इलीगल कंटेंट के साथ भी adsense का अप्रूवल मिल जाता है। लेकिन यहां पर मैं बात कर रहा हूं मेन ऑडियंस की, जहां पर मैक्सिमम लोगों को इसी सेम मेथड से अप्रूवल मिलता है और बाकी लोगों को नहीं मिलता है। तो डेफिनेटली अगर आपको अप्रूवल चाहिए तो स्टेप्स मैंने आपको बता दिए हैं कि कैसे आपको अपनी किसी भी Micro Niche Blog के ऊपर या फिर किसी भी सिंगल पेज टूल वेबसाइट के ऊपर अप्रूवल मिलेगा। तो गाइज यही कुछ स्टेप्स को फॉलो करके आपको किसी भी साइट के ऊपर जहां पर कंटेंट कम होता है, चाहे हमारा Micro Niche Blog हो या फिर एक टूल वेबसाइट हो, आपको adsense का अप्रूवल मिल जाएगा। तो मैंने आपको वो सारे स्टेप्स बता दिए हैं, अब आपको इन स्टेप्स को फॉलो करना है और अपनी सारी साइट्स को adsense से मोनेटाइज कर लेना है ताकि आप वहां से पैसा कमाना शुरू कर दो। और मैंने अपने पुरानी वीडियोस के अंदर बहुत बार आपको मल्टीपल Tools वेबसाइट बताई हैं जहां पर आपको एक बार ही काम करना है और उसके बाद वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेशन के ऊपर काम करता रहेगा और फिर आप अपने टाइम को किसी दूसरे blog के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आपने वो सीरीज नहीं देखी है तो मैं उन सीरीज की जो प्लेलिस्ट के लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप डेफिनेटली उन्हें भी चेकआउट करो और उन साइट्स को बना के उन पे adsense का अप्रूवल लेके आप एक पैसिव इनकम भी जनरेट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा, इस वीडियो डेफिनेटली लाइक कर देना। कोई चीज समझ ना आई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। That's all for this video. I will meet the next one. Till then bye bye.